आज दोस्तों हम बात करेंगे Cuttings के बारे में कि कौन सी आप Cuttings विंटर सीज़न में लगा सकते हैं। आज दिसंबर की 21 तारीख है और साथ में आप देख सकते हो सभी पौधों में बहुत अच्छे से जो फॉइलेज है और फ्लावरिंग है बहुत अच्छे से हो रही है। डेलिया को अभी मैंने पानी दिया है और देख सकते हो कितने ज़्यादा ये शाइन कर रहे हैं, इन पे भी अभी फ्लावरिंग आने वाली है। तो चलिए हम वीडियो स्टार्ट करते हैं, आपको सभी पौधे मैं दिखाता हूँ जो आप कटिंग से अभी लगा सकते हैं। दोस्तों हमारा जो पहला पौधा रहेगा कटिंग से लगाने के लिए वो है पेंजी। जी हाँ, आप पेंजी को भी बहुत ही आसानी से लगा सकते हैं, शायद आपने कभी लगा के नहीं देखा होगा। पर मेरे पास दोस्तों क्या हुआ था, ये ब्लैक पेंजी का पौधा है और एक ब्लैक पेंजी का जो मेरा पौधा था वो नीचे से जड़ के साथ नहीं आया था, वो सिर्फ पत्तों के साथ आ गया था और मुझे नहीं लग रहा था कि वो दोबारा से ग्रो करेगा या फिर उसमें दोबारा से जो नया पौधा बनेगा या नहीं। तो मैंने ऐसे ही उसको एक पौधे के साथ लगा दिया था और उसका मैं आपको एक अभी अपडेट दिखाता हूँ कि वो साथ के साथ ही ग्रो कर रहा है। मैंने कल परसों देखा है, यहाँ पर आप देख सकते हो। मैंने ये दो इकट्ठे प्लांट्स में कभी भी नहीं लगाता, सिर्फ इसलिए लगाया था क्योंकि ये कटिंग थी, पर इसने भी अपनी रूटिंग है जल्दी से नीचे से स्टार्ट कर ली थी और साथ में एज एन इंडिविजुअल प्लांट है जो ये बनने लग गया है। तो दोस्तों अगर आपके पेंजी में बहुत ज़्यादा स्टेम्स आने लगी हैं, जैसे आप देख सकते हो ये पौधा पूरी तरह से भरने वाला है, एकदम से अभी ये खिलेगा और जब इसकी जो नीचे से ये छोटी छोटी जो स्टेम्स आ रही हैं इनको आप काट कर नए पौधे भी बना सकते हैं। तो पेंजी का हमारा पहला पौधा है। हमारे पास दोस्तों जो अगला पौधा है उसका नाम है क्राइजेंथेमम। आप देख सकते हो इस गमले में मैंने जो क्राइजेंथेमम के पौधे लगा रखे हैं। मेरे पास लगभग बहुत सारे कलर्स हैं जो मैंने गार्डन में ऐड किए हुए हैं। जितने मेरे पास स्पेस थी तो मैंने उतने क्राइजेंथेमम के कलर्स ऐड किए हैं। ये दोस्तों सभी मैंने कटिंग से लगा रखे हैं और अभी आप भी लगा सकते हैं, पर जो अभी आप कटिंग लगाओगे वो आपको फरवरी या मार्च में जाके फूल देगी, पर फ्लावर्स की जो क्वालिटी है ऐसी ही आएगी, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगी। आपने छोटी सी कटिंग लेनी है जिसके साथ जो क्राइजेंथेमम है बहुत आसानी से ग्रो कर जाता है। ये बहुत हार्डी प्लांट है और सबसे ज़्यादा इजी अगर हम कटिंग की बात करें तो इसकी ही कटिंग रहती है जो आप अभी भी लगा सकते हैं। जैसे दोस्तों आप ये देख सकते हो ये सभी मैंने कटिंग से ग्रो की है और इसकी जो Cuttings है मैंने बहुत पहले लगाई थी, जैसे हम बहुत ज़्यादा इसकी जड़ हो गई है, निकल निकल भी नहीं रही है। और इसको दोस्तों मैंने जब लगाया था तो नॉर्मली जैसे हम पिंचिंग करते हैं कोई पौधे की, तो पिंच करने के बाद जो पीछे हमारे छोटे छोटे प्लांट्स बच जाते हैं उनको मैंने लगाया था और ये अभी रूटिंग भी स्टार्ट इन्होंने कर दिया और फ्लावरिंग भी लगभग इस पर होने वाली है या हो, हो रही है और काफ़ी पौधे फ्लावरिंग कर भी चुके हैं। और दोस्तों हमारा जो अगला पौधा है वो है कार्नेशन का। कार्नेशन का पौधा दोस्तों बहुत ही इजी है कटिंग से ग्रो करना और नर्सरी में कल गया था और नर्सरी में मैंने देखा था इनकी कटिंग ही लग रही थी और वो कह रहे थे कि ये पहले वाला जो हमारा बैच था वो बहुत ज़्यादा जल्दी से बिक गया और अभी हम कटिंग से ज़्यादा पौधे तैयार करेंगे और इसमें कलर्स वेरिएशन भी बहुत ज़्यादा होती है। तो मैंने भी कार्नेशन की एक छोटी सी कटिंग लगा रखी है, पर अभी ये सक्सेसफुल होने के लिए टाइम लेगी। पर आप देख सकते हो ये पंद्रह बीस दिनों से लगी हुई है, ऐसी ही ग्रीन है। अभी इस पर जल्द से जल्द रूटिंग स्टार्ट हो जाएगी और दोबारा से ये नए पत्ते भी निकालने शुरू कर देगी। तो कार्नेशन का पौधा भी दोस्तों कटिंग से बहुत ही आसानी से तैयार होने वाला पौधा है, इसकी भी आप कटिंग अभी लगा सकते हैं। और दोस्तों इसके बाद है हमारे पास डेलिया के पौधे की कटिंग। आप देख सकते हो ये सभी मैंने Cuttings ही लगा रखी हैं। हालांकि अभी इस पर फ्लावरिंग सॉरी रूटिंग तो नहीं आएगी, पर रूटिंग जब आएगी तो मैं आपको अपडेट दिखाऊंगा। ये दोस्तों मैंने सिंपली जो प्रूनिंग की थी अपने पौधों की, जो नीचे से ज़्यादा प्लांट्स एकदम से आने लगते हैं, तो फ्लावरिंग मैंने ज़्यादा बड़ी लेनी थी एक पौधे से, इसलिए मैंने उन सभी की प्रूनिंग नीचे से कर दी थी। और ये दोस्तों सभी कटिंग को मैंने फेंका नहीं था, इस जो आप देख सकते कंटेनर में लगा दिया था टब में, और इसमें मैंने मिट्टी भरी है, सिर्फ जो रेतीली मिट्टी होती है, जो सैंडी सॉइल होती है, नदी वाला रेत होता है, उसमें थोड़ी सी कंपोस्ट या खाद मिलाकर मैंने इसको यहाँ पर शेड एरिया में रख दिया था। थोड़ा सा मुरझाने लगा है पौधा। ये नॉर्मली होता ही जब हम किसी पौधे की कटिंग लगाते हैं और जब दस पंद्रह दिनों बाद आपको लगेगा कि अपने आप ही दोबारा से नए पत्ते निकालने लगेंगे और ये सभी पत्ते सभी फ्रेश हो जाएंगे। तभी दोस्तों हमें एकदम से निकाल कर इनको नहीं निकाल लगाना है, सिर्फ इसको जब आपको लगे कि पौधा सही होने लग गया तो पंद्रह दिन और देने चाहिए और उसके बाद आप इसको नए पौधे गमले में शिफ्ट कर सकते हैं। तो डेलिया की कटिंग भी आप बहुत आसानी से ग्रो कर सकते हैं। और दोस्तों इसके साथ ही हमारा जो अगला पौधा है उसका नाम है इम्पेशंस। इम्पेशंस भी दोस्तों कटिंग से बहुत आसानी से तैयार हो जाता है। इसको दोस्तों कटिंग से तैयार करने के लिए थोड़ी सी आप कटिंग ऐसी लें जिसमें स्टेम ज़्यादा हो और उसके साथ क्या रहता है, इसकी रूटिंग जल्दी से हो जाती है। और ये सभी दोस्तों मैंने पौधे हैं थोड़े से ट्रांसप्लांट किए हैं क्योंकि इनकी ग्रोथ नहीं बन रही थी अच्छे से, और अभी देखते हैं कैसी ग्रोथ होगी। पर आप इम्पेशंस की कटिंग ज़रूर लगा सकते हैं, उनके साथ आपके पौधे में बहुत ज़्यादा फूल आएंगे। और ये फ्लावरिंग दोस्तों अप्रैल एंड तक करता रहता है। हैंगिंग बास्केट के लिए भी ये बहुत अच्छा पौधा एक माना जाता है। उसके साथ ही दोस्तों आप कलांचो की भी कटिंग अभी लगा सकते हैं, क्योंकि कलांचो भी एक ऐसा पौधा है जो कटिंग से बहुत आसानी से तैयार हो जाता है। इसमें दोस्तों जो कटिंग है बहुत ज़्यादा टाइम भी नहीं लेती है, जल्द से तैयार होकर ये फूल भी एक ही सीज़न में दे देता है। आप देख सकते हो ये सभी जो नर्सरी वाले जो तैयार करते हैं कलांचो, ये ग्रीन हाउस में कटिंग के द्वारा ही तैयार किए जाते हैं और उसके बाद तीन तीन पौधे एक पॉट में लगाकर सेल किए जाते हैं। तो आप कलांचो का पौधा बहुत आसानी से कटिंग से ग्रो कर सकते हो। ये दोस्तों इम्पेशंस का ही एक पौधा रहता है, इसको बालसम इम्पेशंस बोला जाता है। ये सिमिलरली जैसे मैंने इम्पेशंस का बताया है, इसकी भी कटिंग लग जाती है और तमिलनाडु साइड इसके बहुत सारे कलर्स पाए जाते हैं। अगर आप इसकी कटिंग लगाना चाहें, सर्दियों का मौसम अच्छा रहता है इसके लिए, तो आप अभी लगा सकते हैं। आप देख सकते हो इसके जो पौधे हैं फूल इम्पेशंस जैसे होते हैं, पत्ते इसके बालसम जैसे होते हैं, इसको बालसम इम्पेशंस भी बोला जाता है।
ऐसे ही दोस्तों जो जो बेगोनिया का पौधा है हमारा, ये भी बहुत ही आसानी से कटिंग से दोबारा तैयार किया जा सकता है। इसकी भी कटिंग दोस्तों आप अभी लगा सकते हैं। जो दोस्तों इसकी कटिंग है बहुत आसानी से लग जाती है, काफ़ी ज़्यादा इसको प्रॉब्लम भी नहीं रहती है। अगर आप इसको लगाना चाहें, याद रखें हमेशा जो अच्छी मिट्टी लें जिसमें सैंडी सॉइल ज़्यादा हो और साथ में थोड़ी सी कंपोस्ट भी हो। इसकी कटिंग पंद्रह या बीस दिनों में रूट करना शुरू कर देती है और रूट करने के दस बारह दिन बाद आप इसको ट्रांसप्लांट भी कर सकते हो। ये जो आप दोस्तों पौधा देख रहे हो यह है जेरेनियम का पौधा। जेरेनियम के पौधे में भी बहुत ही आसानी से आप कटिंग प्रोपेगेशन कर सकते हो। इसकी मैंने दो चार कटिंग लगा रखी है, पर मैं उसको अभी निकालूंगा नहीं, सिर्फ आपको दिखा रहा हूँ। इसकी भी जो ग्रोथ है अभी स्टार्ट हो गई, आप ध्यान से देखें, इससे नए जो लीव्स हैं आने लगे हैं, तो हमें पता लग रहा है कि इसकी कटिंग है चलने लगी है। थोड़ी सी रूटिंग सभी पौधों की लेट होती है, पर ये ग्रो करना पहले शुरू कर देते हैं। इसलिए दोस्तों कभी भी उखाड़े मत, थोड़ा सा इसको और ज़्यादा आप देखें, इसके बाद ये दोबारा से जब 10-12 दिन बाद आप देखेंगे इसकी रूटिंग भी आनी शुरू हो जाएगी। तो जेरेनियम का पौधा भी दोस्तों ऐसा पौधा रहता है जिसकी आप कटिंग बहुत ही आसानी से ग्रो कर सकते हो और इसको लगाने के लिए आप अभी का सीज़न चुन सकते हो या फिर January के मौसम में भी इसकी जो Cuttings हैं बहुत आसानी से लग जाती हैं। अगर आपके पास दोस्तों पेंटस का पौधा है, जैसे आप देख सकते हो ये पेंटस का पौधा है और इसकी भी आप कटिंग बहुत ही आसानी से लगा सकते हो। इसकी कटिंग बहुत अच्छे से भी लग जाती है और साथ में सक्सेस रेट भी बहुत ज़्यादा रहता है, क्योंकि इसकी स्टेम है वो हार्ड रहती है, इतनी ज़्यादा इसको प्रॉब्लम नहीं रहती है। सिर्फ आपने इसको शेड में रखना है और शेड में रखने के बाद आप देखेंगे दस बारह दिन बाद इसकी रूटिंग हो जाएगी और इसको ट्रांसप्लांट भी आप उसी वक्त कर सकते हैं। इसकी जो जड़ें हैं ज़्यादा नीचे को पेनेट्रेट करती हैं, इसलिए पोरस सॉइल इसको दें जब भी आप इसकी कटिंग लगाना शुरू करेंगे। और दोस्तों ऐसे ही आप एंटीराइनम की कटिंग भी लगा सकते हो, जिसको हम डॉग फ्लावर बोलते हैं। हालांकि इसके जो बीज हैं बहुत आसानी से लग जाते हैं, आप देख सकते हो ये बीज हैं इसके। और इसको जब आप लगाएं याद रखें कि इसकी थोड़ी सी लंबी कटिंग लें और इसकी रूटिंग है बहुत जल्दी से स्टार्ट हो जाती है। और इसको लगाने के लिए दोस्तों नॉर्मल मीडिया आप ले सकते हैं, चाहे आप इसको पाँच इंची के गमले में लगा दें फिर भी ये बहुत अच्छे से ब्लूमिंग करता है। और इसमें कोई भी वीड ना उगने दें ताकि इसकी जो स्प्रेडिंग है वो अच्छे से हो सके। मेरे पास इसकी ड्वार्फ वैरायटी है जिसमें जो फ्लावरिंग है बहुत बढ़िया तरीके से इसकी हो रही है, तो आप एंटीराइनम की कटिंग भी अभी लगा सकते हैं। हो सके तो दोस्तों आप गुलाब की कटिंग भी लगा सकते हैं। वैसे तो हाइब्रिड गुलाब अच्छे से नहीं लगता है कटिंग से, पर अगर आप ट्राई करना चाहते हैं, प्रूनिंग करते हैं पौधों की, तो उसके बाद आप जो Cuttings बच जाती हैं उनको आप लगा के ज़रूर देखें, शायद आपकी जो कटिंग है वो बहुत अच्छे से सक्सेस रेट से चल पाए, तो आप इसकी भी कटिंग लगा सकते हैं। ऐसे ही दोस्तों आप गेंदे के पौधे की भी कटिंग लगा सकते हैं। गेंदे के पौधे मेरे पास बहुत सारे हैं, पर सिर्फ इस पर ब्लूमिंग नहीं होती कभी भी, क्योंकि गिलहरियाँ बहुत ज़्यादा खाती हैं इसको। इसकी भी दोस्तों कटिंग बहुत ही आसानी से आप लगा सकते हैं अगर आप लगाना चाहें। इसका सीज़न अभी चल रहा है, इसकी कटिंग या फिर बीज भी आप लगा सकते हैं। बीज थोड़ा सा आप जब धूप ज़्यादा निकले आपके यहाँ पर तब लगाएँ, ज़्यादा ठंडे टेम्परेचर में इसके जो बीज हैं अच्छे से नहीं उग पाते हैं और वो जर्मिनेशन आपको नहीं मिलेगी। इसके लिए आप इसकी कटिंग लगाएँ तो ज़्यादा बेहतर है अभी के लिए। मैरीगोल्ड की, मैरीगोल्ड में बहुत सारे कलर्स आ जाते हैं, इसकी कटिंग रूटिंग के लिए भी बहुत ज़्यादा कम टाइम लेती है।
और इसके अलावा दोस्तों आप पेटूनिया की कटिंग भी बहुत आसानी से ग्रो कर सकते हो। ये देखें आप कितना बढ़िया इसका कलर है पेटूनिया का। इसकी कटिंग मैंने ग्रो करके भी देखी है। पहले तो इसकी बहुत अच्छे से ग्रोथ होती है, पर रूटिंग इसकी बाद में शुरू होती है, इसीलिए जल्द से आपको उखाड़ना नहीं है इसको। पहले जब इसकी कटिंग लग जाए उसके बाद थोड़ा सा वेट करें, जिसके बाद ये और ज़रा बढ़िया तरीके से जब ग्रो होने लगे तभी आप इसकी कटिंग को निकालें, ताकि जो आपका पौधा है सक्सेसफुली जो ट्रांसप्लांटेशन इसकी हो सके। दोस्तों ये कुछ पौधे हैं जिनकी आप कटिंग बहुत ही आसानी से ग्रो कर सकते हैं। इसके अलावा भी बहुत सारे पौधे हैं। आई होप दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को भी शेयर एंड लाइक कीजिएगा। अगर आपका कोई और क्वेश्चन है रिगार्डिंग एनी प्लांट आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you for watching and please please do subscribe to my YouTube channel. Also click the bell icon to get regular update from my channel. Thank you for watching and please please like and share this video as well.